बाबा शीव के पावन धर्ती पर आप सब काशी के लोगन के हमार प्रणामबा मेरी काशी के लोगों के इस जोश ने सर्दी के इस मौसम में भी गर्मी बढ़ा दी है काक कहल जाला बनारस में जिया रजा बनारस अच्छा शुरुआत में हमें एक ठेश शिकायत है काशी के लोगन से कहीं हम आपन शिकायत कहीं हम आपन शिकायत ए साल हम देव दिपाली पर यहां ना रहिला और एदा पारी देव दिपाली पर काशी के लोग सब मिलकर रिकॉर्ड तोड़ देलन आप सब सोच रहे होंगे कि जब सब अच्छा हुआ तो मैं शिकायत क्यों कर रहा हूं मैं शिकायत इसलिए कर रहा हूं क्योंकि दो साल पहले जब मैं देव दिपाली पर यहां आया था तो आपने उस समय के रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया अब घर का सदस्य होने के नाते मैं तो सिकात करूंगा ही क्योंकि आपकी यह मेहनत देख लेक लिए मैं इस बार यहां था नहीं इसमार जो लोग देव दिपाली के अद्भूत द्रश्य को देख कर आये विदेश के महमान भी आये थे उन्होंने दिल्ली में मुझे पूरा हाल वसाया था जी ट्वेंटी में आये महमान हो या बनारस आने वाला कोई भी अत्ती थी जब वो बनारस के लोगों की प्रसंसा करते हैं तो मेरा भी माथा उंचा हो जाता है कासी वासियों ने जो काम कर दिखाया है जब दुनिया उसका गवरोगान करती है तो सबसे ज़्यादा खुशी मुझे होती है महादेव की कासी की मैं जितनी भी सेवा कर पाऊं वो मुझे कम ही लगता है मेरे परिवार जनों जब काशी का विकास होता है तो यूपी का विकास होता है और जब यूपी का विकास होता है तो देश का विकास होता है इसी भाव के साथ आज भी यहां करीब बीस हजार करोड रुपिये के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है बनारस के गाउँ में पीने के पानी की सप्लाई हो बी एच यू ट्रॉमा सेंटर में क्रिटिकल केर यूनिट हो सडक, बिजली, गंगा घाट, रेलवे, एरपोर्ट, साउर उर्जा और पैट्रोलियम जैसे अनेक शेत्रों से जुड़े प्रोजेक्ट हो ये इस शेत्र के विकास की गति को और तेज करेंगे कल शाम ही मुझे काशी, कन्या कुमारी, तमिल संगरम, ट्रेन को भी हरी जंडी दिखाने का आउसर मिला था आज महारा नसी से दिल्ली के लिए एक और वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन शुड़ू हुई है आज से मौँ दोहरी गाट ट्रेन भी शुड़ू हो रही है ये लाइन चालू हो जाने से दोहरी गाट के साथ ही बढ़हल गंड, हाटा, गोला गगहाता सभी लोगों को फाइदा होने वाला है इन सभी विकास कारियों के लिए मैं आप सब को बहुत बहुत बधाई देता हूँ मेरे परिवार जनो, आज काशी समेट सारा देश विक्सीद भारत के निर्माण के लिए प्रतिबद्द है विक्सीद भारत संकल्प यातरा हजारों गवों, हजारों शहरों में पहुँच चुकी है करोडों लोग इस यातरा से जुड रहे हैं यहाँ काशी मैं मुझे भी विक्सीद भारत संकल्प यातरा का हिस्सा बनने का आउसर मिला है इस यात्रा में जो गाड़ी चल रही है उसको देशवासी मोधी की गारंटी वाड़ी गाड़ी बुला रहे हैं आप सब लोग मोधी का गारंटी जाने लाना हमारा प्रयास है कि भारत सरकार ने गरीब कल्यान की जन कल्यान की जो भी योजनाई बनाई है उनसे कोई भी लाभारती बंचीत न रहे पहले गरीब सरकार के पास सुविदाओं के लिए चक्कर लगाता था अब मोधी ने कह दिया है कि सरकार खोद चल कर गरीबों के पास जाएगी और इसलिए मोधी की गारंटी वाली गाड़ी एकदम सुपर हिट हो गई है काशी में भी हजारों नए लाभारती सरकारी योजनाओं से जुड़े हैं जो पहले वंचित थे किसी को आयुष्मान कार्ड मिला है किसी को मुप्त राशनवाला कार्ड मिला है किसी को पक्के आवास की गारंटी मिली है किसी को नल से जलका कनेक्शन मिला है किसी को मैप मुप्त गैस कनेक्शन मिला है हमारी कोशिज है कि कोई भी लाबार्ती बंचित ना रहे सबको उसका हक मिले और इस अभियान से सबसे बड़ी चीज जो लोगों को मिली है वो है विश्वास जिने योजनाओं का लाम मिला है उन्हें ये विश्वास मिला है कि उनका जीवन अब और बहतर होगा जो बंचित थे उन्हें ये विश्वास मिला है कि एक ना एक दिन उन्हें भी जरूर योजनाओं का लाम मिलेगा इस विश्वास ने देश के इस विश्वास को भी बड़ाया है कि साल दोजार सैतानिस तक भारत विश्वित होके रहेगा और नागरीकों को दुलाब जो होता है होता है मुझे भी लाब होता है मैं दो दिन से ये संकल प्यात्रा में जा रहा हूँ और मेरा जो नागरीकों से मिलना होता है कल में गया स्कूल के बच्चों से मिलने का मोका मिला क्या आत्मविश्वास था कितनी बढ़िया कविताएं बोल रही थी बच्चियां पूरा विज्ञान समझा रही थी और इतने बढ़िया तरीके से अंगणवाडी के बच्चे गीत गां करके स्वागत कर रहे थे मुझे इतना सुख मिलता सा देख करके और आज अभी यहीं एक बैन हमारी चंदा देवी का मैंने भाशन सुना इतना बढ़िया भाशन था याने मैं कहता हूँ बड़े बड़े लोग भी ऐसा भाशन ने कर तकते सारी चीजे इतनी बारिक से वो बता रही थी और मैंने कुछ सवाल पूछे उन सवालों का जबाब भी और वो हमारी लगपती दिदी है और जब मैंने उनको कहा का आप लगपती दिदी बन गई तो उनने कहा कि साब यह तो मुझे बोलने का मोका मिला है लेकिन हमारे समू में तो और भी तीन-चार बहिने लगपती हो चुकी है और सब को लगपती बनाने का संकल पर किया है याने इस संकल पर यात्रा से मुझे और मेरे सभी साथियों को समाज के भीतर कैसी शक्ती पड़ी हुई है एक से बढ़कर एक सामर्थवान हमारी माताए, बहने, बेटियां, बच्चे कितने सामर्थवें से बरे हुई है खेल कुद में कितने होसियार है ज्यान किस परदाओं में कितने तेज है यह सारी बाते खुदे देखने की, समझने की, जानने की, अनुबाव करने की यह सबसे बड़ा आउसर मुझे संकल को यात्रा ने दिया है और इसलिए सारवजनिक जीवन में काम करने वाले हरे को मैं कहता हूँ यह विक्सिद भारत संकल को यात्रा यह हम जैसे लोगों के लिए एजुकेशन की चलती फिरती युनिवर्सिटी है हमें सिखने को मिलता है मैं दो दिन में इतना सिखा हूँ इतनी चीजे समझा हूँ आत्मेरा जीवन धन्य हो गया है मेरे परिवार जिनो कहल जाला काशी कब हूँना छाड़िये विश्वनात दरबार हमारी सरकार काशी में रिहाईस आशान बनाने के साथ ही काशी को जोड़ने के लिए भी उतनी ही महनत कर रही है यहां गाव हो या फिर सहरी छेत्र कनेक्टिविटी की बहतरीन सुविधाय बन रही है आज जिन प्रोजेस का सिलान्यास और लोकारपन यहां हुआ है इससे काशी के विकास को और गति मिलेगी इनमें यहां आसपास के गाव को जोड़ने वाली अनेक सडके भी है शिवपूर, फुलवरिया, लहर तारा मार्ग और रोड ओवर ब्रीज के निर्मान से समयव और इंधन दोनों की बचत होगी इस परियोजना से सहर के दक्षिन हिस्से से बाबतपूर एरपोर्ट जाने वाले लोगों को भी बहुत मदद मिलेगी मेरे परिवार जनों, आधुनिक कनेक्टिविटी और सुंदरी कनन से क्या बदलाव आता है, ये हम काशी में देख रहे हैं आस्था और आध्यात्मा के महत्वपुन केंदर के रुप में काशी का गवरव दिन प्रतिजिन बुलंद होता जा रहा है यहाँ परियटन का भी लगातार विस्तार हो रहा है और परियटन से काशी में रोजगार के हजारों नए आउसर भी बन रहे हैं स्री काशी विश्वनाद्दाम का भव्य स्वरूप सामने आने के बाद से अब तक तेरा करोड लोग बाबा विश्वनाद के दर्शन कर चुके है बनारस आने वाले स्रत धालूओं और परियटकों के संख्या लगातार बढ़ रही है और जब परियटक आता है ना तो कुछन कुछ देख करके जाता है हर परियटक सो रुपिया दो सो रुपिया पांच सो रुपिया हजार पांच हजार जिसकी जितनी तागत तो काशी में खर्च करता है तो पैसा आपी के जिब में जाता है आपको याद होगा लाल के लिए से मैंने कहा था कि हमें पहले अपने देश में कम से कम पंदरा शहरों में गुमना चाहिए पंदरा जगा पे जाना चाहिए और फिर कहीं और के बारे में सोचना चाहिए मुझे अच्छा लगा कि जो लोग पहले सिंगभापूर याद दुबई जाने की सोचने थे वो अब अपना देश देखने के लिए जा रहे हैं बच्चों को कह रहे हैं भै जाओ अपना देश देखकर क्या हो जो पैसा वो विदेश में खर्च करते थे वो अपने ही देश में खर्च हो रहा है और भाई यो भेनों जब परियतन बढ़ता है तो हर कोई कमाता है बनारज में भी टूरिस्ट आ रहे हैं तो होटल वेवसाई कमा रहे हैं बनारज में आने वाला हर टूरिस्ट यहां के टूर टेक्सी ऑपरेटर को हमारे नावीकों को हमारे रिक्षा वालों को कोईन कोई कमाई करा देता है या टूरिजम बढ़ने से पर जत्पाइदा मिला है आचा एक बात बतावा एक बात बतावा गदोलिया से लंका तक तुरिस्टर का संख्या बडल हो की नहीं साथियों काशी के लोगों की आए बढ़ाने के लिए यहाँ पर परिया टकों को अधिक स्विधाय देने के लिए हमारी सरकार लगातार काम कर रही है आज वारा नसी में स्मार्ट सिटी मिशन के तहट यूनिपाइट टूरिस्ट पास सिस्टम काशी दर्शन का भी शुवारम किया गया है इससे अब यहाँ अलग-अलग जग़ों में जाने के लिए परिया टकों को अलग-अलग तिकट लेने की जरुवत नहीं होगी एक पास से ही हर जग़ एंट्री संभव हो पाएगी साथियों कासी में कहां क्या देखना है कासी में खाने पिने की मशूर जग़ें कौन सी है यहां मनोरंजन और एतिहासिक महत्व की जग़ कौन सी है ऐसी हर जानकारी देश और दुनिया को देने के लिए वारा नसी की टूरिस वेबसाइट काशी को भी लॉंच किया गया है अब जे बाहर से आवेला ओके थोड़ी पता है कि यी मलैयों के मौसम हो जाड़ा के धूप में चुडा मतर का अनन्द कोई बहरी कैसे जान पाई गदवलिय के चाड होए या राम नगर के लस्टी इस सब जानकारी अब कासी वेबसाइट पर मिल जाई साथियों आज गंगाजी पर अने गाटों के नमीली करन का काम भी शुड़ू हुआ है आधुनिक बस सेल्टर हो या फिर एरपोर्ट और रिल्वे स्टेशन में बन रही आधुनिक स्विधाएट इससे वारण से आने वालों का अनुभव और बहतर होगा मेरे परिवार जनों आज काशी शहीत देश के रेल कनेक्टिविटी के लिए भी बहुत बड़ा दिन है आप जानते हैं कि देश में रेल वे की गती बढ़ाने के लिए बहुत बड़ा अभियान चल रहा है माल गाड़ियों के लिए इस्टन और वेस्टन डेडिकेटेट फेट कोरिडोर बन जाने से रेलिवी की तस्वीरी बदल जाएगी इसी कड़ी में आठ पंडित दिन्दाय उपाद्याय जंक्षन और न्यू भावपूर जंक्षन के बीच के खंड का लोकारपन हुआ है कोईला और दूसरा कच्चा माल आना और आसान हो जाएगा इससे कांसी छेत्र के उद्योगों में बने सामान को किसानों की उपच को पुर्वी भारत और विदेशों में बेजने में भी बहुत मदद मिलेगी साथियों आज मनारस रेल इंजिन कारखाने में निर्मेद दस हजारवा इंजिन का भी संचानन हुआ है ये मेक इन इंडिया मेक फ़र्द वर्ल्ड के प्रती हमारी प्रतिवद्दता को ससक्त करता है झाल झाल झाल